तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AIPT and APTC depot Pune Maharashtra से ग्रुप सी की वैकेंसी जारी किया गया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। तो इसमें यहाँ पे देख सकते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे AIPT and APTC depot Pune Maharashtra का यहाँ नोटिफिकेशन दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे ग्रुप सी की वैकेंसी जारी की गई है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दिया गया है एलडीसी, कुक और एमटीएस में यहाँ पे गार्डनर, सफाई वाला और वॉचमैन के लिए वैकेंसी यहाँ पे दिया गया है। तो नोटिफिकेशन की कंप्लीट जानकारी के लिए और एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा फ्री ऑफलाइन फॉर्म का, वहाँ से जाकर के आप बिल्कुल फ्री में नोटिफिकेशन और फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। तो फॉर्म डाउनलोड करने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, जिसमें कि ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले यहाँ पे सेंटर का एड्रेस दिया गया है। इसी एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और यहाँ पे आपको दिया गया है फोटोग्राफ आपको चिपकाने के लिए, जो कि यहाँ पे आप फोटो चिपकाएंगे और इसे आपको अटेस्टेड भी करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया application for the post आप, यानी जिस भी पोस्ट के लिए आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं यहाँ पे आप पोस्ट का नेम देंगे और जिस कैटेगरी में आप आवेदन कर रहे हैं यहाँ पे आपको कैटेगरी का नेम आपको इसमें देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया है रेफरेंस यहाँ पे देने के लिए न्यूज़पेपर का, तो यहाँ पे आप लिखेंगे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़। और इसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जो एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया गया था, जो कि यहाँ पे ई एन तेरह बटा बहत्तर था, उसे आपको लिखना होगा। और जो यहाँ पे डेट होगा उनतीस जून दो हज़ार चौबीस का नोटिफिकेशन ये जारी किया गया था, वही डेट आपको इसमें मेंशन करना होगा। और इसके बाद अगेन यहाँ पे आपको दिया गया है डिटेल आपको देने के लिए, तो न्यूज़पेपर में यहाँ पे आप एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ लिखेंगे। मैंने यहाँ पे गलती से एडवर्टाइजमेंट नंबर लिखा हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे न्यूज़पेपर के सामने आपको एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ आपको देना होगा। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे आपको डेट देना होगा, जो कि आप सेम डेट आप यहाँ पे उनतीस जून दो हज़ार चौबीस आपको लिखना होगा। यहाँ आप ध्यान देंगे, यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ आपको लिखना होगा। मैंने यहाँ पे गलती से लिखा हुआ है, लेकिन आपको एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ लिखना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया नेम को देने के लिए, तो यहाँ पे आपको अपना नेम देना होगा। मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग अपना नेम देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना फादर नेम देना होगा। फीमेल कैंडिडेट है तो यहाँ पे आप हस्बैंड का भी नेम दे सकते हैं अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया है जेंडर आपको देने के लिए, जेंडर अपना लिखेंगे। और इसके नीचे यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना होगा।
और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया, आपको यहाँ पे एज कैलकुलेट करके एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से जो आपका एज आएगा, ईयर मंथ और डे में अपना एज आपको यहाँ पे देना होगा। इसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस देना होगा, मैरिड है अनमैरिड है उसे आप लिखेंगे। इसके बाद नेशनलिटी में इंडियन लिखना होगा और इसके नीचे जो आपका रिलीजन होगा उसे आपको मेंशन कर देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया है क्वालिफिकेशन का डिटेल आपको देने के लिए, जिसमें कि यहाँ पे आप बोर्ड का नेम देंगे। इसके बाद जो आपका पासिंग ईयर होगा उसे देना होगा। इसके बाद जो आपका ऑब्टेन मार्क यानी प्राप्तांक होगा उसे आपको देना होगा और यहाँ पे आपका जो टोटल परसेंटेज होगा उसे आपको मेंशन करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया है अगर आप फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको फिजिकल हैंडीकैप का टाइप देना होगा और यहाँ पे आपका जो परसेंटेज होगा डिसेबिलिटी का उसे आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके नीचे यहाँ पे दिया गया है एक्सपीरियंस के लिए, अगर आपके पास जिस पोस्ट में आवेदन कर रहे हैं और उसमें आपके पास एक्सपीरियंस होगा तो यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस की जानकारी देना होगा और साथ में जो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होगा उसे आपको अटैच करना होगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है अगर आप एलडीसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको बताना होगा किस लैंग्वेज में आप यहाँ पे टाइपिंग करेंगे, हिंदी या इंग्लिश, उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया एम्प्लॉयमेंट रजिस्ट्रेशन कार्ड नंबर आपको देने के लिए, अगर आपका रोजगार कार्यालय में रजिस्ट्रेशन होगा तो यहाँ पे जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उसे आप देंगे। इसके बाद आपको डेट देना होगा और जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपका रजिस्ट्रेशन होगा डिस्ट्रिक्ट का नेम आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया है कम्युनिकेशन एड्रेस देने के लिए, जो कि यहाँ पे आपको कंप्लीट एड्रेस आपको पिन कोड के साथ लिखना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों यहाँ पे मेंशन कर देना होगा। और इसके नीचे यहाँ पे आपको दिया गया डिक्लेरेशन, जिसमें कि यहाँ पे आपको अपना नेम देना होगा, यहाँ पे प्लेस देना होगा जहाँ से आप फॉर्म फिलअप करते हैं, इसके बाद डेट देना होगा और यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर इसमें करना होगा। तो यहाँ पे आपको जानकारी मिल गई होगी कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म को फिलअप करना है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अटैच करना होगा। आपको जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट अटैच करना होगा उसके लिए मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट का लिस्ट बनाया हुआ है, जिसमें कि यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले जो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाना होगा, सबसे पहले अपना एज प्रूफ लगाएंगे, जिसमें कि यहाँ पे आप टेंथ का सर्टिफिकेट या जो आपका बर्थ सर्टिफिकेट होगा उसे आप अटैच कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया जो आपका क्वालिफिकेशन होगा उसे आपको लगाना होगा। इसके बाद आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप S C S T O B C candidate हैं तो अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे। इसके बाद आपको एक सेल्फ एड्रेस इनवलप देना होगा, जिसमें कि आप पाँच रुपये का डाक टिकट चिपकाएंगे, जिससे कि आपका जब एडमिट कार्ड जारी होगा उसी से आपका एडमिट कार्ड आपके बाई पोस्ट घर पे आ जाएगा। इसके बाद आपको एक एक्स्ट्रा पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी देना होगा, जिसे कि आपको अटेस्टेड करना होगा। और इसके बाद आपको दिया गया है अगर आप एक्सपीरियंस लगाते हैं तो आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस भी सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं फिजिकल हैंडीकेप तो उसका भी आप सर्टिफिकेट लगाएंगे, या तो आप भूतपूर्व सैनिक हैं और फॉर्म फिलअप करते हैं तो जो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होगा उससे आपको अटैच करना होगा। तो इस डॉक्यूमेंट लिस्ट को आपको चेक करना होगा, इनमें से ही आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, जिसके लिए आप अप्लीकेबल होंगे वहीं केवल आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा। और इसमें जो भी आप डॉक्यूमेंट लगाएंगे सबका आपको यहाँ पे फोटोकॉपी अटेस्टेड करके ही आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे एड्रेस है, इसी एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और जो आपको सेंड करना होगा केवल आप इसमें ऑर्डर नहीं पोस्ट करेंगे, जो कि यहाँ पे नोटिफिकेशन में कंप्लीट जानकारी दिया गया है। केवल आपको ऑर्डर नहीं पोस्ट यानी साधारण पोस्ट ही केवल करना होगा। आप इसमें स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट नहीं करेंगे। और जो लास्ट डेट होगा फॉर्म को फिलअप करके सेंड करने के लिए आप इसमें 26 जुलाई 2024 तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं जो आपका इन्वलप होगा उसके ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना होगा। तो सबसे पहले इन्वलप के ऊपर आप लिखेंगे application for the post आप। इसके बाद आपको पोस्ट का नेम देना होगा जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं। इसके बाद आपको कैटेगरी लिखना होगा और इसके बाद जो आपकी कैटेगरी होगी उसे आपको यहाँ पे मेंशन कर देना होगा। ऐसे आपका जो इन्वलप होगा उसके ऊपर आपको लिखना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको लिखना होगा टू, टू लिखने के बाद इसके बाद नीचे यहाँ पे आप सेंटर का एड्रेस देंगे जहाँ पे आपको सेंड करना होगा फॉर्म को। इसके बाद फ्रॉम लिख करके जो आपका होम एड्रेस होगा उसे आपको लिखना होगा। और इसके बाद नेक्स्ट जो आपका एक सेल्फ एड्रेस इन्वलप होगा उसके ऊपर जो आपको लिखना होगा ऊपर आप टू लिखेंगे और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे अपना एड्रेस केवल लिखना होगा और यहाँ पे आपको दस रुपये का डाक टिकट चिपकाना होगा। और इसके बाद जो आपका बड़ा वाला इन्वलप होगा उसके अंदर आपको सभी डॉक्यूमेंट डालना होगा और इसके बाद आपको बाई पोस्ट आर्डर नहीं पोस्ट आपको कर देना होगा। आई होप आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी कैसे यहाँ पे आपको AIPT and APDT depot Pune के लिए ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करना होगा। अगर आपका फिर भी कोई डाउट हो फॉर्म फिलअप करने के लिए तो आप comment कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फ्री ऑफलाइन फॉर्म का टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा, वहां पर जा करके आप एप्लीकेशन फॉर्म को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।